कुबेरेश्वर धाम में जितने लोग आते हो ना, एक गलती कभी मत करना। जो गलती तुम लोग करते हो हम आपको फिर समझा रहे हैं। कुबेरेश्वर धाम में आने वाले इतना ध्यान रखो, आप कंकर शंकर उठाकर पूजन करो, 5 कंकर की पूजन करो, हम मना नहीं करेंगे, पर पूजन करने के बाद में जो भी आपके वहां जो कंकर की आपने पूजन करी है उसको उठाकर एक जगह पर कहीं पर भी स्थान पर उसको ले जाकर अवश्य रखना चाहिए, जमीन पर उसको छोड़कर नहीं जाना चाहिए। पूजन करने के बाद उन कंकर को उठाकर एक और पटक कर जाओ, एक और रख कर जाओ, जिसकी तुमने पूजन करी है, जिसकी तुमने पूजन करी। अब लोग आते हैं कंकर शंकर की पूजन करने के लिए, तो वहां पूरे ग्राउंड में पूजन करते हैं और कंकर शंकर को वहीं रखकर चले जाते हैं। फिर कोई आता है तो उसका पाँव लगता है, जूता चप्पल लगता है, सब चीज। तो उसको पूजन करने के बाद उसको उठाओ और एक जगह पर रखकर जाओ, एक जगह पर उसको कहीं पर भी आप स्थान पर उसको रखकर जाओ। कंकर शंकर का स्मरण करो, मना नहीं। इसलिए कुबेरेश्वर धाम में एक बड़ा सा कंकर के रूप में महादेव केदारशिला के रूप में विराजमान है, जिनकी आराधना आप और हम करते रहते हैं।
आओ चलें सीहोर। जी हाँ साथियों, 1 जुलाई से 3 जुलाई तक सीहोर में गुरु पूर्णिमा का आयोजन हो रहा है। भव्य संख्या में, भव्य मात्रा में भक्त वहाँ जाएंगे। इस बात का जरूर ध्यान रखें, कंकर शंकर की पूजा जरूर करें और वहाँ बैठ करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का 108 बार उच्चारण करने से मनोकामना पूरी हो जाती है। यह 100% सही है। पर जब हम कंकर शंकर की पूजा कर लेते हैं तब इन कंकर को उठा करके, यानी कि इन शंकर को उठा करके एक जगह साइड में कहीं रख दें जिससे किसी के पाँव ना लगे, क्योंकि उसका दोष लगता है। अगर जब दोष लगेगा, किसी के पाँव लगेंगे, अगर हमारे शंकर पे किसी के पाँव लगेंगे तो हमें हमारी मनोकामना कैसे पूरी होगी, यह हम सभी को पता है। तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखें कि कंकर शंकर को साइड में रख करके फिर आप अपने किसी अन्य कार्य में लगे। जी हाँ, बीच में या फिर जहाँ पूजा करी वहीं रख करके नहीं जाना चाहिए। 108 बार श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का या फिर षडाक्षर मंत्र का, पंचाक्षर मंत्र का जरूर वहाँ जाप करना चाहिए। जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं कि इस तरह से भक्त वहाँ पर मग्न होकर के जाप करते हैं, पूजा पाठ में लीन रहते हैं। चलिए आओ चलो सीहोर, मिलते हैं सीहोर में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। वीडियो को जरूर शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। महाकाल बाबा आपकी सारी कामना पूरी करें। हर हर महादेव।